Friends, welcome to my YouTube channel. चलिए आइए अब हम novel का पार्ट नंबर 41 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और प्लीज़ उसके साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मट्टी के बने कच्चे छोटे से घर के लकड़ी के दरवाजे को खोलते वो दोनों अंदर दाखिल हुए तो नजरें मट्टी के छोटे से सेहन से होती हुई सेहन में ही दाएं जानिब बने हुए खुले बावर्ची खाने से होती हुई सामने दो कमरों पर गई तो अकीदत ने गर्दन तिरछी करके बिलाल शाह को देखा, जो शान बेनियाजी से दोनों हाथ पहन के जेबों में अड़ा से खुले आसमान को देखने में मसरूफ था, जैसे इसे ज़रूरी तो कोई काम नहीं। आज वो दोनों दाई के घर आए थे क्योंकि आज मुकद्दस बेगम शहर शादी की शॉपिंग करने गई थी। अगर उनके होते हुए दाई से मिले आते तो उन्हें ज़रूर शक हो जाता। तुम नहीं चलोगे अंदर? अकीदत के पूछने पर बिलाल शाह ने अपनी गहरी सी आंखों को कोफा से घुमाते हुए अकीदत को देखा। जीन्स के साथ लाइट ग्रीन कलर की शर्ट पहने, स्याह घने बालों को रफली माथे पर बिखरे हुए, अनाबी होंठों को साथी से आपस में पेवस्त किए हुए चेहरे पर बला की संजीदगी तारी किए वो सच में किसी रियासत का मगरूर शहज़ादा ही मालूम हो रहा था, जिसकी तीखी मगरूर नाक पर गुस्सा हमा वक्त सजा रहता था। सॉरी, मैं अंदर नहीं जा रहा, क्योंकि अंदर मौजूद हस्ती सिर्फ बुजुर्ग नहीं, अपने ज़माने में नागन ड्रामे की सो मंत्रा का रोल अदा कर चुकी थी। वो अपने अजीम निशान कारनामे बताने की तो मुझे गुस्सा आएगा, और जब मुझे गुस्सा आता है तब मेरा दिमाग आउट हो जाता है, और जब मेरा दिमाग आउट होता है तो तब मेरी पिस्टल चलती है, और जब मेरी पिस्टल चलती है तब बंदा दुनिया से गेट आउट हो जाता है। और अगर अंदर मैं अपनी पिस्टल पर काबू पा भी लूँ तो मैं अपनी ज़ुबान को गारंटी नहीं देता, और मैं कुछ बोलूँगा तो वो बदतमीजी के ज़ुमरे में आएगा, फिर तुम मुझे भाषण दोगे, लाला को मेरी शिकायत लगाओगे, और फालतू की चक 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 से मेरे के सुनने के लिए वक्त नहीं है मेरे पास, इसलिए ये जहमत आप मैडम खुद ही कर लें। एक ही सांस में रवान में कहते हुए अकीदत का दिमाग घुमा चुका था। मुझे पता नहीं था कि तुम इंडियन ड्रामे भी देखते हो। खुद पर जब्त करते हुए दांत कुछ कुचा कर कहा तो बिलाल शाह ने शानी बेनियाजी से कंधे उचकाए। ड्रामे नहीं देता, बस नागनू के बारे में इन्फो रखता हूँ, क्या पता कभी किसी से वास्ता पड़ जाए तो बंदे को डील करना चाहिए। आबरू चुका कर कहता वो इर्द गिर्द निगाह दौड़ाता हुआ सिर में पड़े चारपाई बजा बैठा तो अकीदत ने घूर कर बिलाल शाह को देखा। मेरी दुआ है कि बहुत जल्द तुम्हारा किसी नागन से वास्ता पड़े। बिलाल शाह के चेहरे पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट देखते हुए कहा तो बिलाल शाह ने घूर कर अकीदत शाह को देखा। सिर्फ वास्ता, वो नागन तो ज़बरदस्ती गले का हार और ज़िंदगी भर का अजाब बन गई है। अकीदत शाह को कमरे में दाखिल होते हुए देखकर बड़बड़ा कर कहा कहते हुए साथ जटते हुए पाँव समेत चारपाई पर लेटते हुए आंखें मूंदी तो तस्वीर के पर्दे पर सिबका शाह की रोती हुई शायद आंखें शायद रंग आंखें देखकर बिलाल शाह झटके से उठा। दोनों हाथ चारपाई की पांते पर के सर दाएं बाएं नफी में हिलाते हुए जेब में हाथ डालते हुए अपना मोबाइल निकाला। जब मुकद्दस बेगम ने आपको ये सब करने को कहा था तो आपको मामा जी को ये बात बतानी चाहिए थी। ये बात क्यों उनसे क्यों छुपाई, बताया क्यों नहीं? अपने सामने बिस्तर लेटी दाई को देते सख्त लहजे में कहा तो उन्होंने अपने जड़ियों से हाथों को जोड़ते हुए लागर से वजूद को हरकत देते हुए उठाना चाहा। हाँ, हम मजबूर थे। मुकद्दस बेगम के भाई ने धमकी दी थी कि वो मेरी बहू को शहर भेज जाएंगे और मेरा बेटा इसकी कैद में था। मैं अपने बेटे और बहू को नहीं खोना चाहती थी। नम कपकपाते लहजे में कहती वो फूट फूट कर रोने लगी तो अकीदत शाह ने गहरी सांस भरते हुए आगे होते हुए अपना हाथ उनके कंधे पर रखा।
बादाम गुल के बारे में आपको कैसे पता चला? वो झूठ भी तो बोल सकता था ना? अकीदत के सवाल पर उन्होंने बेसाख्ता नफी में सर हिलाया। शेर खान के हवेली से जाने के बाद बादाम गुल हवेली आता था और तब हम हवेली में ही रहते थे। तो कई बार अपने कानों से हमने मुकद्दस बेगम और बादाम गुल की बातें सुनी थी, जिसमें वो शहर कोठे पर लड़कियां पहुंचाने की बात करता था। ताई के कहने पर अकीदत के समझने के अंदाज में सर इस बात में हिलाया, लेकिन वो सब तो ठीक है, बाकी सबसे नफरत करने की वजह समझ आती है, लेकिन वो अपने ही बेटे से क्यों नफरत करती हैं? जरगाम खान तो उनका खून इकलौता बेटा, फिर क्यों? एक बात जो वो आज तक समझ नहीं पाई थी, ये सवाल हमेशा बेचैन रखता था कि वो औरत उसके शोहर से क्यों नफरत करती है। हालांकि जरगाम खान जान रखता था अपनी माँ पर नफरत मुकद्दस बेगम शेर खान को पसंद ही नहीं करती थी। अपने भाई के कहने पर शादी की, बादाम गुल ने उन्हें कैसे राज़ी किया क्या हम नहीं जानते, लेकिन ये ज़रूर जानते हैं कि ये शादी सिर्फ दौलत के लिए की थी मुकद्दस बेगम ने। शादी के बाद शेर खान ने एक चाहने वाले शोहर की तरह मुकद्दस बेगम के नाज नखरे उठाए, मगर वो हमेशा उनसे लड़ाती रहे। वो कई बार लड़ाई झगड़ों में अपनी नापसंदीदगी का इजहार भी कर चुके थे। औरत जिस इंसान से नफरत करती है ना, फिर उससे जुड़ी हुई हर शय से उसके लिए काबिल काबिल नफरत हो जाती है, फिर चाहे वो अपना वजूद हो या अपने वजूद का हिस्सा। जरगाम खान तो था ही शेर खान की परछाई। कानों में दाई के अल्फाज गूंजे तो अकीदत ने थक कर सर सीट की पुश्त से टका दिया। कितनी सफाक थी वो औरत। वो औरत यहाँ माँ के दर्जे से ही नहीं गिरी थी, वो इंसानियत के दर्जे से बिगड़ चुके थे। दाई के मिलने के बाद वो बिलाल शाह के साथ खान हवेली की जानिब निकले थे, क्योंकि आज अकीदत शाह का पागल खान से अपने लिए पूर्व पर सजने का हुक्म सादर किया गया था। जरगाम खान की लो देती बेबाक नजर याद करते हुए दिल बेसाख्ता दरका था। जरगाम खान की मैनी हेसर गोशियां कानों में गुंजी तो पल में चेहरा पर गुलाल बिखरा था। तुम्हें नहीं पता कितना मुश्किल है मेरा हवेली से निकलना। इस आइस कमबख्त ने हवेली की सिक्योरिटी बढ़ा दी है। उसका कहना है कि जरगाम खान बहुत से मुखालिफ हैं, वो नहीं चाहता कि शादी में कोई मसला खड़ा हो। हवेली के साथ साथ उसने हवेली के गार्ड्स को भी बदल देता ये है। मुकद्दस बेगम ने माल में इर्द गिर्द निगाह दौड़ाते हुए कहा तो बता बादाम गुल ने गुस्से से अपनी मुट्ठियां भींची। कितने साल कितने सालों से तड़प रहा हूँ अपने गांव में खुलकर जीने के लिए, हर तरह की फिक्र परेशानी से आज़ाद होकर इस हवेली पर राज करने के लिए, मगर हर गुजरते दिन के साथ मुश्किलात में इजाफा ही होता जा रहा है। बादाम गुल के ज़हरहंद लहजे पर मुकद्दस बेगम ने हनकोरा भरा। आज जरगाम खान अकीदत को कहीं ले जाने वाला है। अपने आदमी से कहकर आज ही दोनों का काम तमाम करवा दो। अगर आज ये ना हो सका तो शादी के दिन को मातम के दिन में बदल देना। मैं अब मजीद उन्हें अपनी आंखों के सामने उन्हें बर्दाश्त नहीं कर सकती। आज नहीं, शादी का दिन खान और शाह की बर्बादी का दिन होगा। जरगाम खान का एक ऐसा दुश्मन मिला है जो जरगाम खान के खानदान को तबाह करने के साथ साथ उसकी इज्जत को भी तार तार कर देगा। सब मरेंगे मगर जरगाम खान बचेगा। अपनी आंखों के सामने अपनी इज्जत का तमाशा देखने एक तीर से दो निशाने लेने वाला है बादाम गुल, जैसे माजी में लिए थे। मकरूह लहजे में कहते हुए कहकहा लगाया तो दुश्मन के नाम पर मुकद्दस बेगम ने चौंक कर बादाम गुल को देखा।
तुम सरदार की बात कर रहे हो? मुकद्दस बेगम ने नासमझी से पूछा तो बादाम गुल ने मुस्कुराते हुए नफी में सर हिलाया। नाम का जरगाम हो, ऊपर से हान हो और सरदार भी, उसे दुश्मनों की कमी थोड़ी होगी। बस देखते जाओ कि होता क्या क्या है। माजी में भी हम जीते थे, अब भी हम ही जीतेंगे। बादाम गुल के पूरे इसरार लहजे पर मुकद्दस बेगम ने समझने के अंदाज में सर इसबाब में हिलाया और उठकर चेहरे पर चादर करती हुई इर्द गिर्द निगाह दौड़ाते हुए तेज से वहां से निकली थी, जबकि मुकद्दस बेगम को जाता देखकर बादाम गुल भी खामोशी से वहां से निकलता चला गया। वो जीप लेकर अभी हवेली से निकला ही था कि सामने जाते हुए शाह हवेली के मुलाजम को देखकर जीप रोक गया। सन ग्लासेस उतारते छलांग लगाने वाले अंदाज में नीचे उतरा। मुलाजम को शहादत की उंगली से अपनी जानब आने का इशारा किया, जिस पर इस बेचारे ने गर्दन तिरछी करके खुद से बीस फुट के फासले पर हवेली के गेट और खुद से पाँच फुट के फासले पर खड़े हवेली के जिन को देखा, जो किसी भी वक्त किसी को भी जकड़ने को तैयार रहता था। बामुश्किल मुस्कुराते हुए मुर्दा कदमों से वो अरगमान खान की जानब बढ़ा। अस्सलाम छोटे खान। माथे के करीब हाथ लेकर जाते हुए सलाम किया तो अरगमान खान ने जवाब देते हुए हाथ में थामे थाल जो कि सुर्ख कपड़े से ढका हुआ था उसकी तरफ सवालिया नजर से देखा। ये शादी के कार्ड हैं, देने हैं जी। बड़ी बीबी ने भेजा है कि इम्तिसाल बीबी से उनकी पसंद पूछ ले। मुलाजिम ने बत्तीसी की नुमाइश करते हुए डिज़ाइन लफ्ज़ को अपनी ज़ुबान में अदा करते हुए कहा तो अरगमान खान ने समझने के अंदाज में सर हिलाया। अच्छा, सही सही। और कोई हवाले से कोई ख़ास खबर? मेरा मतलब है शादी की तैयारियाँ कैसी जा रही हैं? थाल से कपड़ा हटाते हुए कार्ड देखते हुए तफ्तीशी लहजे में इस्तफसार किया तो मुलाजम तो अरगमान खान के इतने नरम और सादा लहजे पर हैरत ज़दा होता हुआ आंखें फाड़े अरगमान खान को देखने लगा। जी हाँ जी, सब बढ़िया तैयारियां हो रही हैं। तीन तीन शादियां हैं ना, तो बहुत काम करने वाले हैं। कार्ड तो बड़ी बीबी जी एक पसंद कर चुकी थी, लेकिन दूसरा कार्ड छोटी बीबी जी की पसंद का चाहती थी। एक मिनट, एक मिनट, तीन तीन शादियां? क्या मतलब इस बात से? शादियां तो दो हैं ना, बेहराम लाला और हदायत लाला की, फिर तीसरी शादी किसकी है? मुलाजम के बार बार चौंकते हुए अरगमान खान ने हैरतज़दा लहजे में इस्तफसार किया तो मुलाजम ने नासमझी से अरगमान खान को देखा। छोटे खान, क्या आप नहीं जानते कि बेराम लाला की बहन की भी शादी है ना? इसी दिन उनके कार्ड की बात कर रहा हूँ। बत्तीसी की नुमाइश करते अभी वो बात मुकम्मल करता कि अरगमान खान ने बाएं हाथ से थाल नीचे गिराते हुए उसे कमीज़ के कॉलर से पकड़कर ज़मीन से उठाया था। क्या आप बकवास कर रही हो? ऐसे कैसे हो सकता है? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे मुझसे ऐसा घटिया मजाक करने की? ज़ामी शेर से डांटते हुए वो मुलाजिम की रूह तक लर्ज़ा गया था। नहीं छोटे हाँ, ये सच है। सलवा बीबी। अरमान खान के तेवर देखते कपकपाते लहजे में कहना चाहता अरमान ने झटके से कॉलर छोड़ते हुए उसकी गर्दन दबोची थी। बकवास बंद करो। अब अगर उसका नाम अपनी जुबान पर लाए तो जुबान काट दूंगा, और अगर यह बात झूठी हुई तो आज अपना आखिरी दिन समझना, और अगर गलती से भी सच हुई तो अरगमान खान तुम्हारी नस्ल सफ़ा हस्ती से मिटा देगा। गुर्रा कर कहते हुए मुलाजिम को पीछे के जानिब दिखा देते हुए वो अपनी जीप में बैठता उसे शाह हवेली के जानिब मोड़ चुका था। सलमा खान जले पैर की बिल्ली के मानंद अपने कमरे में चक्कर काट रही थी। समरीन बेगम ने रिश्ते के लिए हाँ बोलने का कहा था, जिस पर सलवा का इरादा था कि वह बेहराम को इस रिश्ते के लिए इनकार कर देगी। वो बेहराम शाह को अरगमान खान के बारे में बताने का इरादा रखती थी, मगर आज सुबह उठते ही शादी की खबर किसी पहाड़ की तरह टूटी थी इस पर। समरीन बेगम से वह इतनी जल्दी शादी और उसे पूछे बिना तारीख रख देने पर वो बात करने गई तो उसे मालूम हुआ कि ये फैसला बेहराम शाह का है, जिस पर वो बिना कोई बात किए अपने कमरे में आ गए थे और अब वो बेहराम शाह के हवेली आने का इंतजार कर रही थी। दिल अरगमान खान का रद्द-अमल सोच सोच कर सूखे पत्ते के मानंद लर्ज़ रहा था।
खुश्क पड़ते हुए होंठों पर ज़ुबान फेरते हुए बेड से अपना दुपट्टा उठाती वो अपने कमरे से बाहर निकलती नीचे लॉन्च की जानिब बढ़ी। वो शाह हवेली के पास पहुंचा तो एक कार को हवेली से बाहर जाते देखकर जीप वहीं रोक दी। अभी गार्ड्स गेट बंद करते कि कुंडी लगाते कि अरमान खान ने आगे बढ़ते हुए पाँव की ठोकर से गेट को खोला तो गार्ड्स लड़खड़ाते हुए पीछे गिरा। अपने सामने अरमान खान को देखा और बेसाता उठकर चंद कदम के फासले पर खड़ा हुआ। अरमान खान की खून छलकती आंखें देखकर गार्ड ने उसे न छीनने में ही अपनी आफियत जानी, जबकि अरमान खान एक कहर बड़ी नजर पर डालता हुआ लंबे लंबे डग पड़ता हुआ आगे बढ़ा तो मुलाजिम ने सीने पर हाथ रखते हुए गहरी सांस ली। पहले की बात होती तो वह अरमान खान की इस हरकत पर जरूर कोई रद्द-अमल जाहिर करते, चाहे उसके नतीजे में उनकी हड्डियों का सुरमा बन जाता। मगर अब सब मुलाजिम क्या गाँव वाले जानते थे कि शाह और खान एक बार फिर से साथ हो गए हैं। इसी वजह से वो अरमान खान के अंदर जाने पर खामोशी से गेट बंद करता अपनी जेब से मोबाइल निकालता बेहराम शाह को अरमान खान की अमद के बारे में बताने लगा। वो आंधी तूफान बना हुआ लॉन्च में दाखिल हुआ था, तभी नजर सामने से सीढ़ियां उतरती हुई सलवा शाह पर गई तो अरमान खान की आंखों में पल में खून उतरा था। वो जो समी बेगम की तलाश में इधर उधर नगाह दौड़ाती नीचे उतरी थी, खुद पर नजरों की तपश महसूस करते सामने देखा तो दग से रह गए। जिसके बारे में सोचते हुए जान हलकान हो रही थी, वो शख्स तो शायद जान लेने के लिए पहुंच भी गया था। अरमान खान के चेहरे पर चट्टानों से साथी माथे और गर्दन की फूली हुई रगें और खून छलकती आंखें देखकर सलवा को अपनी रीढ़ की हड्डी में सुनसुनाहट होती हुई महसूस हुई। अरमान खान के बच्चे से अरमान खान के गुस्से से बचने की खातिर वह झटके से पलटी अपने कमरे में जाने की नीयत से ऊपर बढ़ने लगी, मगर अभी वह दो कदम ही आगे बढ़ी थी कि अरमान खान चील की मानंद सलवा शाह के सर पर पहुंचा था। सलवा का बाजू दबोचता झटके से रुख अपनी जानिब करते बाएं हाथ से गर्दन दबोची तो सलवा की जान लबू पर आई। मुझे धोखा देने की तुम्हारी हिम्मत पे कैसे हुई? मेरी छोटी सी गलती का बदला लेने के लिए इस हद तक गिर जाओगी कि इस तरह धोखा देकर बदला लोगे? सलवा शाह की शफाफ गहरे गहरी आंखों में अपनी खून छलकती हैजल हानी आंखें गाड़ते हुए घूरा कर कहा तो सलवा शाह ने बेसाता सर नफी में हिलाया। नहीं अरमान खान, मैंने धोखा नहीं दिया, यकीन करो मैं खुद अनजान। अरमान खान के हाथ पर अपना हाथ रखते लड़खड़ाते लहजे में कहना चाहा तो अरमान खान ने झटके से सलवा शाह के दोनों बाल अपने सर गिरफ्त में लेते हुए सलवा का चेहरा अपने चेहरे के करीब तर किया। यह धोखा नहीं तो क्या है? कैसे मान लूं कि तुमसे पूछे बिना तुम्हारी शादी के दिन रख दिए गए हैं? कैसे मान लो? सलवा शाह के चेहरे पर डांटते हुए कहते हाथ का मुका बनाते हुए पीछे रेलिंग पर मारा तो सलवा शाह ने अपनी जगह पर उछल कर आ गए। मैं सच कह मैं सच में नहीं जानती, ये बहराम लाला का फैसला। सहमी नजरों से अरमान खान के सूरत पड़ते चेहरे को देखते हल्क तर करते हुए मन मना कर कहना चाहा तो अरमान खान ने साथी से जबड़े बीचे, जिसके बायस कनपट्टी की रगे तन कर वाजिह हुई। पठानी नकूच वाला चेहरा गुस्से की जाति से इस कदर सुरा हो रहा था कि जैसे अभी खून छलक पड़ेगा। बेराम शाह का फैसला। बेराम शाह जैसा असूल परस्त इंसान।
लोगों को उनके हकूक दिलाने वाला अपनी बहन से पूछे बिना कैसे उसकी शादी रख सकता है? झूठ वो बोलो सलवा शाह जिस पर मैं यकीन भी कर लूँ, लेकिन झूठ है तो झूठ ही सही, मगर एक बात मैं भी तुम्हें बता दूँ, अगर तुमने अरमान खान की नहीं हो तो फिर किसी की भी नहीं हो। धोखा दिया है ना, सूद समेत बदला भी लूंगा। शादी ना रोक सका तो इस पिस्टल की आधी गोलियां तुम्हारे दिमाग में उतारूंगा और बाकी की अपने इस कमबख्त दिल में जो तुम्हें देखकर धड़कना शुरू हुआ और फिर हर धड़कन तुम्हारे नाम करता चला गया। तुम्हें बेवफाई तुम्हें तुम्हारी बेवफाई के लिए मारूंगा और अपने इस दिल को तुम्हारे जैसी धोखाबाज के लिए मुझसे दगा करने के लिए। और अगर शादी रोककर तुम्हें अपने नाम कर लिया तो मुझसे भी बदतर अंजाम होगा, क्योंकि खान महबूब को अपना खून तो माफ़ कर सकता है, बेवफाई नहीं। अपनी कमर पर बांधे बेल्ट से पिस्टल निकालते हुए सलवा शाह के माथे पर दस्तखत ठठरा देने वाले लहजे में एक एक लफ्ज़ चुबा कर कहते, वो सलवा शाह की ग्रे साकत आंखों में गुस्से से देखता, सलवा को झटके से छोड़ता वहां से निकलता चला गया। जबकि सलवा शाह पथराई आंखों को सामने दीवार पर टकाए वहीं बैठते चली गई थी। जब मैं अंदर जा रहा था तो बताया कि उन्हें कि बेहराम लाला घर नहीं, पता है ना कितना वक्त ज़ाया होगा तुम्हारी वजह से। बाहर आते गार्ड को देखते हुए सख्त लहजे में कहा तो वो बेचारा हड़बड़ा कर जगह से उठा था। छोटे हाँ जी, वो आप गुस्से में थे तो बस इसीलिए कांधे पर लटकती बंदूक को ठीक करते मैं मना कर कहा तो अरगवाना ने सख्त नजर से उसको घूरा। बकवास बंद करो, सबके सब काम चोर हो। बेहराम लाला आए तो बताना कि अरगवाना का काम के सिलसिले में आया था। मुलाजिम को सख्त लहजे में कहता वो हवेली से निकला था। वो जानता था कि अपने गुस्से में वो इस तरह हवेली में दाल तो हो गया था, मगर अब बेहराम लाला के मुलाजिम उसे ज़रूर बताएंगे और उनके बताने पर बेहराम उसे सवाल भी करेगा, तो उससे अच्छा था कि वह खुद अपने आप की इतला दे देता जाए ताकि बेहराम को किसी तरह का शक ना हो। जीप को डेरे के सहन में खड़ी करता वो छलांग लगाकर नीचे उतरा था। जरगाम खान की गाड़ी वहां खड़े देखकर आंखों से सन ग्लासेस उतारते बाजू के आस्तीन से अपने आंसू साफ करता होठों पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट सजाए वो अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा था। जरगाम खान डेरे का काम जल्दी से समेट कर जल्द अज जल्द हवेली पहुंचने की नीयत से बाहर निकल रहा था कि सामने से आते अरमान खान को देखता मुस्कुरा कर उसकी जानिब बढ़ा। अरे वाह माशाअल्लाह, आज ये चांद कहाँ से निकल आया? अरमान खान की जानिब कदम बढ़ाते हुए बशाश लहजे में कहा तो अरमान खान ने मुस्कुराकर जरगाम खान को देखा। अरमान खान डेरे में बहुत ही कम आता था क्योंकि वो जब भी आता था दाजी ने उसके लिए कोई ना कोई काम तैयार करके रखा था, इसलिए उसकी कोशिश होती थी वो तभी आए जब जरगाम या आइस डेरे पर मौजूद हो, क्योंकि उनके छोटे उनके होते हुए छोटे खान का काम कहने की किसी की मजाल ना होती थी। बस ऐसे ही आपसे मिलने का दिल कर रहा था तो सोचा मिल लाऊं। नजरें अतराफ में घुमाते हुए नरम लहजे में कहा तो जरगाम खान ने चौंक कर अरमान खान के चेहरे को देखा जहाँ मुस्कुराहट तो थी मगर हमेशा वाली शोखी नहीं थी। आगे बढ़ते अरमान खान की आंखों से ग्लासेस उतारे जो वो अंदर आता हुआ दोबारा से लगा चुका था। जरगाम खान के ग्लासेस उतारने पर अरमान खान ने हड़बड़ा कर जरगाम खान को देखा जो अब सात नजर से जरगाम अरमान खान को देख रहा था। तुम रोए हो छोटे खान, इधर करो चेहरा अपना और बताओ मुझे क्यों रो कर आए हो? तुम्हारी आंखों में आंसू तो मुझे अपनी मैयत पर कबूल नहीं है। फिर अरमान खान का चेहरा अपने दाईं हाथ में थामते अपनी तरफ करते हुए साथ लहजे में कहा, जबकि अरमान खान की हैजल हनी आंखों के सूजे हुए पेवोटे और नम पलके देखकर जरगाम खान को ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने दिल को पाँव तले कुचल दिया हो। अल्लाह ना करे, कैसी बातें कर रहे हैं लाला, वो तो बस ऐसे ही। जरगाम खान के पापा तरफ कर कहते उंगलियों के पोरों से आंखें साफ की तो जरगाम खान ने साथी से मुठ्ठियां भींचते हुए अरमान खान के चेहरे की ज़ख्मी मुस्कुराहट देखी।
इससे पहले कि मैं क़यामत बर्पा कर दूँ, ये जानने के लिए कि मेरा छोटा हान किस वजह से रोया है, तुम मुझे बताओ। जबरे बीते हुए सरदस्पाट लहजे में जरगाम खान अभी अपनी बात मुकम्मल करता कि अरगमान खान किसी छोटे बच्चे की मानंद जरगाम खान के सीने से लिपटा अपने दोनों बाजू जरगाम खान के कंधे पर लिपेटते पुश्त पर बांध गया। सिसक कर रोता हुआ जरगाम खान की जान लबों पर ले आया था। लाला, मर जाऊंगा मैं, सारे रास्ते सोचता आया हूँ कि वो मेरी ना रही तो उसे किसी और का नहीं होने दूंगा, मगर सच तो ये है कि उसे जान से मारने का सोचता हूँ तो अपनी जान निकलती हुई महसूस होती है मुझे। वो मेरी मोहब्बत है लाला, सिर्फ मेरी। मुझे सलवा शाह चाहिए हर कीमत पर, चाहे वो कीमत मेरी जान ही क्यों ना हो। मेरे नाम कर दे लाला, मैं नहीं जी सकता उसके बगैर। जरगाम खान के कंधे पर सर टकाए हिचकियों से रोता हुआ जरगाम खान की जान पर बना गया था। चुप, एकदम चुप, बता दिया ना अपने लाला को, अब वही होगा जो तुम चाहोगे। सलवा शाह तुम्हारी ही बनेगी, इस पर छोटे खान के अलावा किसी का हक नहीं हो सकता। सुन रहे हो ना क्या कह रहा हूँ मैं? सलवा तुम्हारी ही है। अब अगर एक आंसू तुमने इसकी वजह से बहाया तो याद रखना कि मैं उसकी जान ले लूंगा, जिसकी वजह से मेरे छोटे हान की आंखों से मजीद एक और आंसू बहा भी दो। अरगमान खान की पीठ से लाते हुए बालों में हाथ फेरते हुए सरदोस्त पाट लहजे में कहा तो अरगमान खान ने होंस चेहरा वैसे ही छुपाए सर इस बार में हिलाया तो जरगाम खान ने साथ ही से अरगमान खान को खुद में बीच लिया था। अरगमान खान को पलंग पर बिठाते मुलाजिम को खाना लाने का हुक्म देते वो वापस कमरे में आया था, जहां अरगमान खान नजर जमीन पर टकाए किसी गहरी सोच में गर्क था, जिसे देखकर जरगाम खान ने गहरी सांस भरते हुए जल्द अज जल्द बहराम से बात करने का सोचा था। सो जाओ अरमान, तुम्हारी हालत देखकर मैं पहले ही बहुत मुश्किल से खुद पर जब्त किए बैठा हूँ। अब अगर तुमने आंखें बंद ना की तो मैं अभी और इसी वक्त शाह हवेली से सलवा शाह को गायब करवाकर तुमसे निकाह करवा दूंगा। शाम में अरगमान खान को ज़बरदस्ती अपने हाथों से खाना खिलाने के बाद वहीं ईशा की नमाज पढ़ते वो अरमान खान के साथ डेरे पर ही बैठ के गया था। वो अरमान खान को अकेला छोड़कर जाने का रिस्क नहीं लेना चाहता था। जरगाम खान अच्छे से अरगमान खान की जज्बाती तबीयत से वाकिफ था। जज्बातीपन में तो सब एक से बढ़कर एक थे, इसलिए एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते थे और जरगाम नहीं चाहता था कि वो खुद को कोई नुकसान पहुंचाए, इसलिए वहीं दूसरे पलंग पर वो अरगमान खान के करीब ही लेट गया था। और अब रात के बारह बज रहे थे और अरगमान खान को छत पर नजर टकाए देखकर जरगाम ने साथ लहजे में कहा तो अरगमान खान के होंठों पर जहमी मुस्कुराहट रिंगे। पता लाला, मैं छोटा होता सोचता था कि मेरे बाबा मुझे क्यों छोड़कर चले गए। अभी मैं इनसे बहुत सारी बातें करनी थी, अपने हिस्से का प्यार लेना था और भी बहुत कुछ, लेकिन जब मैं आपके लिए अपने लिए मोहब्बत अपने लिए मोहब्बत और अपने दिल में आपके लिए मोहब्बत देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वो इसलिए मुझे छोड़कर चले गए कि अगर वो होते तो अपने बेटे का खुद से ज़्यादा आपसे ज़्यादा प्यार देकर ज़रूर जलस होते। वो जलस ना हो इसलिए अल्लाह ताला ने उन्हें अपने पास बुला लिया। मगर अब हर गुजरते दिन मुझे इस बात का भी एहसास दिलाता है कि बाप तो बाप होता है, उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। अरमान खान के नम लहजे में की गई बात पर जरगाम खान की आंखों में तकलीफ दे तासरात उभरे थे। क्या वो उसका बाप का प्यार देने का नाकाम हो गया था? क्या उसकी बेलोस मोहब्बत रायगन गई थी? मगर जो शख्स बाप से बढ़कर प्यार दे, आपके लिए बैक वक्त माँ बाप, दोस्त, हमदर्द, हमदर्द दास बन जाए, वो शायद बाप की जगह तो नहीं, मगर बाप से बढ़कर अजीज़ ज़रूर हो जाता है। उसका मकाम नज़र के साथ साथ दिल में भी ऊंचा हो जाता है। मुझे अपने बाप से बहुत मोहब्बत है लाला, मगर मुझे आपसे इश्क है। बाप के बगैर तो मैं जी चुका हूँ, मगर आपके बगैर मैं मर जाऊँगा लाला। आपका साया हमेशा मेरे सर पर सलामत रहना चाहिए। मैं इस दुनिया की गर्म व सर्द हवा को नहीं झेल सकता लाला। आपके बगैर आपका छोटा खान बहुत कमज़ोर है। जरगाम खान की गोद में सर छुपा कर सिसकते हुए कहा तो जरगाम खान की आंखें भी नम कर गया था। जबकि अरमान खान के होंठों से अदा हुआ हर एक लफ्ज़ जरगाम खान को सरशार कर गया था। एक नज़र अपनी गोद में सर रखे सोए हुए अरमान खान को देखते जेब से मोबाइल निकाल कर वक्त देखा तो रात के दो बज रहे थे। अकीदत के बारे में सोचते दिल बेसादा धड़का था। वो नाराज़ होगी या इंतज़ार कर रही होगी? कहीं सोचे बैग वक्त दिमाग में गर्दिश करने लगी थी। लम्हे की ताख़ीर किए बिना अकीदत का नंबर डायल किया जो स्विच ऑफ जा रहा था। नंबर बंद जाने पर जरगाम खान को नाराज़गी का अंदाज़ा हो गया था। परेशानी से पेशानी को मसलते हुए हाथ बढ़ाकर सर पर पड़ी हुई अपनी उजरक अरमान खान के वजूद पर उड़ाई, जबकि सर दीवार के पीछे टकाए। एक बार फिर अकीदत का नंबर डायल किया। I am sorry लिखकर मैसेज सेंड करते गैलरी में मौजूद अकीदत की तस्वीर निकालते मोहब्बत से उसे छुआ था। अब नींद आना तो मुश्किल था, तो सारी रात अकीदत शाह के खूबसूरत चेहरे को आंखों के रास्ते दिल में उतारते गुजरी थी। सुबह दस बजे के करीब वो अरमान को लेता हुआ हवेली पहुंचा था। अरमान को उसके कमरे में छोड़ता हुआ तेज तेज कदम बढ़ाता वो अपने कमरे में पहुंचा था। झटके से दरवाज़ा खोलते हुए जरगाम खान जैसे ही अंदर दाखिल हुआ तो कमरे की खामोशी ने उसका इस्तकबाल किया था। कमरे के दरवाजे से लेकर कमरे के चारों कोनों तक गुलाब की पत्तियां कालीन की मानंद बिछी हुई थी। बेड पर टी पिंक सिल्क की शीट पर गुलाब के पत्तियों से लिखे पागल खान के अल्फाज देखते हुए जरगाम खान ने बुरी तरह से होंठ कुचले थे। कमरे के तराफ में रखी हुई रंग बिरंगी कैंडल्स जो कि सारी रात जलने के बाद खत्म होने को थी, उन्हें देखकर जरगाम खान ने आगे बढ़ते अपनी हथेली उन पर जमाते बुझाया था। इतने अरसे में वो अकीदत को उसकी रूह तक जान गया था। जब वो गुस्सा होती थी या किसी बात का बुरा मनाती थी तो वो चीखती चिल्लाती थी, चीज़ें तोड़ती, अपने गुस्से का इजहार करती थी। गुस्सा शदीद होता तो लम्हे में कमरे की हालत बिगाड़ देती थी, मगर जब उसे कोई बात तकलीफ देती थी, जब उसे जरगाम खान की किसी बात से दुख पहुंचाता था, तब वो खामोशी एख्तियार कर लेती थी। हर चीज़ वैसी ही रहती थी, कोई चीज़ अकीदत के हाथों से नहीं टूटती थी, मगर उसके अंदर तोड़ फोड़ जारी रहती थी। वाशरूम का दरवाज़ा बगैर किसी झिझक के खोलते वो अंदर दाखिल हुआ, मगर अकीदत को वहां पर ना पाकर मायूसी से पलटते वो बेड पर आ बैठा था। सारी रात जागने के पास आंखें सुर अंगारा हो रही थी। नीचे जाता तो दादी सौ सौ सवाल करते। घड़ी पर वक्त देखा तो ग्यारह बजने वाले थे। इस वक्त अकीदत अपने कमरे में सोने जा के फ्रेश होने के लिए ज़रूर आते थे। गहरी सांस भरते हुए बेड पर गिरने के अंदाज में लेटे हुए आंखें बंद दरवाजे पर टका दी थी। इंतजार करते न जाने किस पहर आंख लगी के दरवाजा पर होती हुई दस्तक को सुनते जरगाम खान झटके से उठा था। आंखों को मसलते हुए घड़ी पर निगाह दौड़ाई तो शाम के चार बजते देखकर जल्द से आगे बढ़ता हुआ दरवाजा खोला था। बीबी जी किधर है तुम्हारी? सामने खड़ी मुलाजमा की सुने बगैर तेज लहजे में इस्तफसार किया। जी बीबी जी तो सुबह से बैठ गई हुई हैं जी। वो कहकर गई थी कि आप आए तो कह दूं कि भूल जाए कि आपकी कोई बीवी भी है, दोबारा उनके सामने मत आइएगा, समझ ले कि वो मर गई आपके। मुलाजमा किसी रटे रटाए तोते की तरह बोलना शुरू हुई तो बोलते चले गए, ये जाने बगैर कि वो सामने खड़े वजूद को अकीदत शाह की बातें बताती अंगारों पर घसीट चुकी थी।
मुलाजमा की पूरी बात सुने बगैर पीछे होते हुए धार से दरवाज़ा बंद करते हुए कदम कब्र की जानिब बढ़ाए। बहुत मरने का शौक है ना, आज ये शौक मैं बहुत अच्छे से पूरा करूंगा। ये हान वॉशरूम का दरवाज़ा दार से बंद करते हुए हड़बड़ाते हुए कहा और जल्दी से फ्रेश होकर चेंज करते हुए वो आंधी तूफान बना हुआ हवेली से निकला था। सुबह सवेरे अकीदत को एक अननोन नंबर से मैसेज वसूल हुआ था, जिस पर जंगल के करीब पहाड़ी के पास मिलने के लिए बुलाया गया था और नीचे मरजान खान लिखा था। मैसेज मिलते ही अकीदत ने बेहराम शाह को इन्फॉर्म किया था। इस पर बेहराम शाह ने 20 मिनट में इन्फॉर्मेशन निकलवा कर इस बात की तस्दीक कर दी थी कि वो नंबर मरजान खान का ही है और ज़राए के जरिए पता चला कि वो आजकल जंगल के इर्द गिर्द देखा गया है। अपने वहाँ पहुँचने का कहते बेहराम ने अकीदत को और हदायत को भी जल्द अज जल्द इस जगह पहुँचने का कहा था। कल रात वह पुरपुर सजी ज़रगाम खान का इंतजार करती रही थी, मगर हर गुजरते लम्हे उसके इंतजार का मुश्किल तरीन करता जा रहा था। वो कई बार ज़रगाम खान का नंबर भी डायल कर चुकी थी, मगर उसका फ़ोन मुसलसल बंद जा रहा था। वो मसरूफ़ था, नहीं आ सकता था तो कोई बातें थी, उसकी जिम्मेदारी को समझती थी, मगर वजह बताने की ज़हमत किए बगैर फ़ोन बंद करके सवाल से बच जाने की कोशिश करना ये बात उसे तकलीफ दे रही थी। हज़ार तरह के वसवसे सर उठा रहे थे। फिर तंग आकर उसने हदायत का कॉल करके ज़रगाम खान के बारे में पता लगवाने को कहा, जिस पर हदायत शाह ने अकीदत की आवाज़ पर परेशानी महसूस करते हुए बिना कोई मजाक या तंज़ किए फ़ोन से ज़रगाम खान का पता लगवाया था। अपने आदमी के कहने के बावजूद वो खुद की तलाश में निकला तो डेरे के करीब गुजरते हुए मुलाजिम से पूछा तो उसने ज़रगाम और अरगमान के अंदर होने का बताया, जिस पर हदायत सर इस बात में हिलाता हुआ वहाँ से वापस हवेली आता। रास्ते में अकीदत को ज़रगाम खान के डेरे पर होने का बता चुका था, जिसके बाद वो खामोशी से चेंज करती हुई आकर सोफे पर बैठ गई थी। न जाने क्यों आंखें बार बार ज़रगाम खान की लापरवाही पर बुकती बिकती जा रही थी। वो जानता था कि वो इंतजार कर रही है, मगर उसके आने की बजाय अपनी मसरूफियत का बताना तक गवारा नहीं किया था। ज़रगाम खान के ख्याल को झटकते इर्द गिर्द निगाह दुराई वो आगे बढ़ रही थी कि पीछे किसी की मौजूदगी महसूस करके झटके से पलटी थी, मगर दरख्तों के सिवा दूर दूर तक कोई जी रूह नहीं था। मगर फिर भी खुद पर किसी की नज़रों की तपश महसूस करते अकीदत ने जैकेट से अपना पिस्टल निकाला था। इर्द गिर्द निगाह दुराते वो बाएं जाना पलटी तो अपने पीछे धड़म की आवाज़ पर लम्हे के लिए गड़बड़ा गई। इससे पहले कि अकीदत पलटती कि पीछे मौजूद शख्स ने अपने हाथ में थामे हुए तेज धार आले को पीछे से हाथ में ले जाते हुए अकीदत की शरक पर रखा था। कौन? अपने डर को काबू पाते हुए साथ लहजे में इस्तफसार किया तो पीछे खड़े शख्स ने उस पर अपना दबाव बढ़ाते हुए दूसरे हाथ से अकीदत के हाथ में थामे हुए पिस्टल छिपने के अंदाज में छीनी थी। अपनी गर्दन से निकलती खून की लकीर को सीने तक महसूस करके अकीदत ने सख्ती से अपनी मुट्ठियां भींची थी। तुम्हारी मौत। सर्द ठठरा देने वाला लहजा सुनते अकीदत को अपने वजूद में सर्द लहरें सरायत करती हुई महसूस हुई थी। सबस नगीनों सी आंखों में पल में नमी उतरी थी। गर्दन पर दबाव महसूस करते हुए अकीदत ने सख्ती से अपनी आंखें मीची थी।